जी नमस्कार, आज हम बात करने जा रहे हैं एक नए टॉपिक पर। टॉपिक है हमारा pronunciation of English consonant. English को सीखने के लिए और समझने के लिए, कोई भी भाषा को समझने के लिए उसका प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो आज हम फिर इसी क्रम में English प्रोनाउंसिएशन पे बात करने वाले हैं। English प्रोनाउंसिएशन को कैसे ठीक किया जाए, आप देखते हैं कि कहीं पर सी शब्द को, सी लेटर को हम क पढ़ लेते हैं और कहीं सी को सौ पढ़ते हैं। तो इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए आज हम इस वीडियो के माध्यम से इस कन्फ्यूजन को दूर करेंगे कि कहाँ पे कौन से लेटर पर, सी लेटर को कहाँ पे क पढ़ा जाएगा और कब सी लेटर को सौ पढ़ा जाएगा। तो उसका फर्स्ट रूल्स देखिए, सी के विविध उच्चारण। सी को हम क कब पढ़ेंगे? Pronunciation if after and before use letter of C. जब हम यदि सी के बाद ए, ओ, आर, एल या you letter आ जाए, जब हम कोई वर्ड बनाते हैं तो उसके बाद सी के बाद यदि ये आता है या ओ आता है या आर आता है या एल आता है या एंड उसमें you letter उसके बाद में आता है या उससे पहले, इसमें लिखा है after and before use letter of C, these letters, these letter A, O, R, L and U letter का उच्चारण क हो जाएगा। एग्जाम्पल that हमने ले रखा है, जैसे सी ए पी, इसको हम क्या पढ़ लें, कैप। हमने बोला था ए, जब सी के बाद ए आए तो उसको हम क पढ़ेंगे। वैसी सी के बाद ए, कैन, कैट, कम, यहाँ पे ओ आ गया। हमने बताया सी के बाद ओ आने पर क्या पढ़ेंगे, उसको क पढ़ा जाएगा। ये cow, crow, C R O W, यहाँ पे आर आ गया। यहाँ पे हमने सी के बाद या सी से पहले आर लेटर आने पर उसको कॉल क्या पढ़ा जाएगा, क उच्च का उच्चारण हो जाएगा, प्रोनाउंसिएशन क हो जाएगा। तभी यहाँ पे का हो रहा है, क्राउन हो रहा है, crow, class, cliff and cross, curfew, curd, इन चीज़ों को ध्यान रखना है। सी लेटर के बाद जब कोई वर्ड आता बनाते हैं तो A, O, R, L and U letter का उच्चारण हमेशा क्या रहेगा, क रहेगा। अब इसी क्रम में दूसरे हम सी को सी के बाद कौन से लेटर आ जाए या सी के बाद ई, आई एंड वाई, तीन है इसमें, ई, आई एंड वाई।
सी से पहले आए या सी के बाद आए, इन लेटरों को आने, जब ये लेटर इसके बाद कोई वर्ड बनाते हों तो उसको हम सौ पढ़ेंगे। जैसे C E N T R E centre, यहाँ पे कैंटर नहीं पढ़ेंगे इसको, इसको क्या पढ़ा जाएगा? सेंटर। इसको सर्टेन, इसको cigar, C I G A R, C I R C L E circle, civil, C Y C L E, C Y C L O N E cyclone, cylinder, cycle. अब ध्यान देने की वाली बात है, क और सौ का उच्चारण हम तब सीख पाएंगे जब हम इसका इस रूल्स को याद रखेंगे। यदि हम सी के बाद ए ओ आर एल और you letter आने पर हम इसको क्या पढ़ेंगे? क पढ़ेंगे। क पढ़ा जाएगा उच्चारण, इसका उच्चारण क से आएगा। और सी के बाद जब ई आई एंड वाई आता है तो इसका उच्चारण सौ से आएगा। इन चीज़ों को विशेष रूप से ध्यान देने की आवश्यकता है और समझने की आवश्यकता है। नेक्स्ट इसी क्रम में हम दूसरे लेते हैं जी के विविध उच्चारण। अब जी लेटर के विविध उच्चारण हैं। जी को कब हम इसको जौ पढ़ेंगे और कब गौ पढ़ेंगे, कन्फ्यूजन शब्द है, कन्फ्यूजन हो जाता है जब हम इसको पढ़ते हैं तो इन चीज़ों का हमें नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। If after the letter G come E and Y letter आए तो क्या करेंगे हम? जी का उच्चारण करेंगे। जी का उच्चारण जौ हो जाएगा। जी का उच्चारण क्या हो जाएगा? जौ हो जाएगा जब ई एंड वाई आता है। जैसे G E N D R gender, gender जौ पढ़ लें ई और वाई आने पर। G E R M germ, G N T L E gentle, G N T general, G E N E R L general, G Y M gym, जेमना gypsum, gymnast, Gymkhana, J Y M K H A N A gymkhana. यहाँ पे हमने क्या सीखा? जी का उच्चारण जो सीखा। अब इसी क्रम में हम जौ को हम जी का उच्चारण जब हमारा क्या हो जाएगा, गौ हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे, जी के उच्चारण गौ को कब पढ़ा जाएगा? जी का उच्चारण after G letter comes A I U L and R. If the letter after the letter of G A I U L and R we pronounce of G गो। हम क्या करेंगे, प्रोनाउंस क्या करेंगे, जी का गो करेंगे। देखिए G A I L Y गेली पढ़ेंगे इसको, जेली नहीं पढ़ सकते हैं, गेली पढ़ेंगे। G A I L गेट पढ़ेंगे, जेट नहीं पढ़ सकते। G A S P gas, gas, gather, G A T H E R gather, girth, G I R T H girth, यहाँ give, glory, G I R D L Y girdle, girdle. अब यहाँ गर्ल, गली। अब बहुत सारे इसमें हमने क्या ले रखे हैं, एग्जाम्पल ले रखे हैं, लेकिन आपको ध्यान देने की आवश्यकता है जी के बाद A I U L and R आने पर इसको गो पढ़ा जाएगा। और जब हम जी के बाद क्या आता था, ई एंड वाई आए तो उसको जो पढ़ा जाएगा। तो यहाँ पे guitar, G gum, G U M gum, G U N gun, gulf, glad, G L A D glad. ये हमने जी और जी के दो उच्चारण सीखे, कब जी को हम गौ पढ़ेंगे और जी को कब हम जौ पढ़ेंगे। इसमें आप आसानी से अगर इस वीडियो को देखेंगे तो आसानी से सीख पाएंगे कि आप जी को गौ कब पढ़ा जाएगा और जी को जौ कब पढ़ा जाएगा। ठीक इसी प्रकार से क्यू का उच्चारण हम लेते हैं। क्यू का उच्चारण कब क होगा, क कब होता है, देखिए क्यू का भी उच्चारण क होता है जब क्यू के बाद यू आता है। जैसे क्वैक, क्वैक पढ़ेंगे इसको। Quality, Q U A L I T Y quality, quite, quota, Q U O T A quota, quorum, C U O R U M quorum, quality, queue, Q U E U E queue, queue means line. अब इसी प्रकार से हमने क्यू के, क्यू का भी उच्चारण जाना, क्यू को हम क कब पढ़ेंगे। ठीक इसी प्रकार से नेक्स्ट है हमारा सौ के उच्चारण, सौ के विविध उच्चारण, सौ के हम कैसे उच्चारण हम सीख पाएंगे। देखिए सौ को हम कब सौ पढ़ेंगे और सौ को सौ से पहले और बाद में वर्ड आने पर हम उसको क्या पढ़ेंगे। देखिए सौ के पश्चात ए आने पर एस का उच्चारण सौ हो जाता है। Salt, S A L T salt, S A F E safe, S A L E sale, S A M E same, S A N E sane. ठीक इसी प्रकार से एस से पहले ई वाई अर्थात डब्ल्यू लेटर आने पर उच्चारण जो हो जाता है, इसका भी उच्चारण जो होता है। सौ का भी उच्चारण आपने जो पढ़ते देखा होगा, कई बार कुछ लेटर ऐसे होते हैं सौ को हम जो पढ़ना पड़ता है। यही इसका रूल्स है कि आफ्टर the letter of सौ आई एंड वाई and W then the we pronounce jaw. उसके बाद हम उसको क्या प्रोनाउंस करेंगे, जॉ करेंगे। जैसे sunrise, S U N R I S E. देखिए यहाँ पे एस ई को हम सनराइज पढ़ रहे हैं। सनराइज कब पढ़ रहे हैं? आई एंड वाई आ रहा है, इससे पहले एस से पहले आई आया है। यहाँ पे सरप्राइज, एस से पहले आई आया है। सुपरवाइज, सुपरवाइज जो पढ़ रहे हैं। Way, W A Y S, ways, ways पढ़ रहे हैं, वेज। जब एस से पहले वाई या आई आए तो उसको जो पढ़ेंगे। S A Y S, says, lays, law, paws, P A W S, paws पढ़ेंगे इसको। तो इसी प्रकार से हमने आज बहुत सारे उच्चारण को सीखा, कैसे हम English प्रोनाउंसिएशन को का उच्चारण करें। इसी में हमारी जो क्या होती है कन्फ्यूजन रहता है बच्चों को इन चीज़ों के बारे में। अपने बच्चों को आप इस वीडियो के माध्यम से देखें और सिखाएं कि कब हम उच्चारण को कैसे दूर करें, उच्चारण की त्रुटियों को कैसे दूर करें। इस वीडियो के माध्यम से आप आसानी से समझ पाएंगे। इसी प्रकार से हमारे चैनल पर आप लाइक सब्सक्राइब करते रहें और शेयर करते रहें और कमेंट पे हमें ये बताएं कि किस प्रकार से कौन-कौन सी वीडियो किस प्रकार से हम और आकर्षक तरीके से आपके सम्मुख लाएं। इसी प्रकार से हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।